हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज मैं आपको एक न्यू रेसिपी सिखाऊंगी। आज मैं आपको pita bread बनाना सिखाऊंगी, जो कि आप लोग देख सकते हैं। फाइनल लुक बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट आप लोग देख सकते हैं, ये ना टूटेंगी ना कुछ और। आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करनी है मेरी इस रेसिपी को और मुझे फ़ीडबैक ज़रूर देना है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज मैं आपको pita bread बनाना सिखाऊंगी। उसके लिए सबसे पहले मैंने नीम गर्म पानी ले लिया और उसमें एक चम्मच के करीब मैंने ईस्ट डाल दिया और एक चम्मच इसमें डाल देंगे हम चीनी। इन दोनों चीज़ों को मिक्स करके एक साइड पे रख देंगे कवर करके तकरीबन पाँच मिनट के लिए। ठीक है, इसको मैं कवर करके रख दूँगी पाँच मिनट के लिए एक साइड पर। उसके बाद तकरीबन एक कप तक हम मैदा लेंगे। ठीक है, इसमें हम लोग डालेंगे हस्ब ज़ायका। इसमें पहले इसमें मैं ऑयल डाल देती हूँ, फिर इसमें हस्ब ज़ायका मैं नमक डालूँगी। ठीक है, दो चम्मच मैंने इसमें ऑयल डाल दिया। हस्ब ज़ायका इसमें नमक ऐड करेंगे। अच्छी तरह से पहले इसको मिक्स करेंगे और जो हम लोगों ने नीम गर्म पानी में यीस्ट और शुगर ऐड की थी वो अब उठाएंगे और थोड़ा थोड़ा इसमें डालते जाएंगे ऐसे और इसको गूंदते जाएंगे। आटे की तरह आप लोगों ने इसको गूंद लेना है। जितना ज़बरदस्त आप लोगों की डो तैयार होगी उतने ज़बरदस्त आपकी pita bread तैयार होगी। आप लोग देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से ये हमारी जो है डो तैयार है आप लोगों के सामने। तकरीबन इसको हम लोग आधे घंटे के लिए रख देंगे। ऐसे पहले आप लोगों ने इसको ऐसे मसल मसल के इसको करना है। इससे बहुत ही ज़बरदस्त ये फूलेगा और बहुत ही ज़बरदस्त ही आपकी डो तैयार होगी। तो अब मैं इसको एक पेड़े की शक्ल दे दूँगी और इसको कवर करके आधे घंटे के लिए रख देंगे। तकरीबन आधा घंटा हो चुके हैं, आप लोग देख सकते हैं माशाल्लाह ये बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से फूल चुकी है। अब हम जो है ऐसे इसको अच्छी तरह से ऐसे गूंद देंगे, अच्छी तरह से ऐसे, ठीक है, बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से। जितना नरम आपका होगा आटा उतने ही ज़बरदस्त आपकी ये नरम pita bread बनेगी। ठीक है, सख्त आटा आप लोगों ने नहीं गूंदना। अगर सख्त डो आप लोगों ने रखी तो आप लोगों के pita bread सख्त बनेगी। तो ऐसे आप लोगों ने इसके ऐसे पेड़े बना लेने हैं हिसाब से ऐसे में। उसके बाद हम थोड़ा सा ऑयल इस पे डालेंगे और इसको ऐसे पेड़े बनाकर अच्छी तरह से इसको बेलूँगी मैं।
अच्छी तरह से आप लोगों ने इसको बेल लेना है बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से, ऐसे माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से ये बेल चुकी है आप लोगों के सामने। आप पाँच मिनट इसको कवर करके रख देंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम देखेंगे माशाल्लाह से ये थोड़ी फूल चुकी है। अब हम एक पैन लेंगे। पैन हमारा गर्म हो चुका है। एक चम्मच इसमें डालेंगे ऑयल का ताकि ये थोड़ा सा ग्रीस हो जाए। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे जो हम लोगों ने बेली थी। ठीक है, pita bread जो है बहुत ही ज़बरदस्त बनती है हमारी ये। दो मिनट के बाद हम इसकी साइड को चेंज करते रहेंगे और बिल्कुल हल्की आंच पर आप लोगों ने इसको बनाना है। आप लोग देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त इसके ऊपर कलर आ चुका है। तमाम पीटा ब्रेड्स मैंने ऐसे बना ली जैसे कि मैंने आपको तरीका बताया है। माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट। आप लोग बताइएगा मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर अच्छी लगे तो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अच्छे कमेंट करें। इंशाअल्लाह कल न्यू रेसिपी के साथ हाजिर होंगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।